नमस्कार, मैं प्रोफेसर Sushma Pandey, Deen Dayal Upadhyaya Gorakhpur विश्वविद्यालय Gorakhpur में मैं आचार्य के पद पर कार्यरत हूँ। I am here with a very important topic, changing scenario and emerging problems of teacher education system in India. So some part of my lecture will be informative and some part of my lecture will be will be based on the discussion. पूरे मैं अपने इसको कुछ प्रमुख भागों में बांटूंगी। पहला तो ये कि ये देखने की ज़रूरत होगी कि शिक्षक शिक्षा का इतिहास क्या रहा है, स्वतंत्रता पूर्व कैसे उसका विकास हुआ, कौन मुख्य बिंदु थे, क्या स्वरूप था, क्या चुनौतियां थीं, और स्वतंत्रता के पश्चात विकास के क्या प्रमुख धारणाएं रहीं और किन मुख्य बिंदुओं पर ध्यान दिया गया, स्वरूप क्या रहा, चुनौतियां क्या रहीं, किस प्रकार की चुनौती रही और कौन-कौन सी डिग्री हम प्रदान कर रहे हैं, और बदलते परिदृश्य में शिक्षक की क्या भूमिका है और कौन सी सन्निहित चुनौतियां हैं जिनका कि आज तक हम उनका, उनको देख रहे हैं। आज भी हम कहते हैं teacher education is on cross roads. कितने भी हम सेमिनार, वेबिनार, हम कितने कॉन्फ्रेंसेस इस पर करते हैं कि शिक्षक शिक्षा में गुणवत्ता कैसे लाई जाए। कहा जाता यह है कि शिक्षा जीवन के लिए और जीवन वतन के लिए, इस ध्येय को पूरा करने वाले विद्यार्थियों को तैयार करने का कार्य शिक्षकों का है और ऐसे दायित्वों को निर्वहन करने का के योग्य शिक्षक तैयार करने का कार्य शिक्षक शिक्षा का है। और ये बहुत जरूरी है कि हम पूरे शिक्षक शिक्षा का जो विषयक जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उनको सिलसिलेवार देखें। देखिए, आपको मैं बताऊं कि अगर हम पहले से प्रारंभ से देखना शुरू करें तो कई बार ये भी कहा जाता है कि teachers are not born, teachers are not made, they are born. अगर इन वाली बातों को हम देखें तो हम अगर पहले वैदिक काल से और कुछ उसके ऊपर ध्यान देते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि वैदिक युग में देखें, वैदिक युग में देखें या हम बौद्ध काल में देखें या मुस्लिम काल में देखें, तीनों में ही हमारे यहाँ एक शिक्षक और विद्यार्थी का के साथ में धर्म आधारित शिक्षा का स्वरूप था और अध्ययन केंद्र बहुत ही अपने एक अलग से वातावरण को लिए हुए एक निहित एक एकदम कठोर उद्देश्यों के साथ में और ज्यादातर मौखिक शिक्षा को लेकर के वो चलते थे। आपको ये भी मैं बता दूं, एक ये भी प्रथा थी कि जो गुरु का सबसे ज्यादा, जो भी ज्यादा तेज शिष्य था वो गुरु की परंपरा को आगे बढ़ाने योग्य था, गुरु उसको अपनी, अपनी जो है वो परंपरा को आगे बढ़ाने का, का जो है उसके लिए आगे उसको लाता था।
ये जो चीज थी ये तीनों काल में हम लगातार देख रहे हैं। और एक बात मैं और बताऊं, सदैव हर काल में गुरु से बहुत ही ऊंचे आदर्शों की संकल्पना की गई है। ये कहा जा, गुरु स्वयं ये बात कहता है कि जो मेरे में अनुकरणीय योग, अनुकरणीय गुण होंगे केवल उन्हीं का ही अनुकरण करना। मतलब गुरु को सदैव ये माना गया कि गुरु, और ये बात जब भी वो गुरु के दायित्व को निर्वहन करता था उससे अपेक्षा की जाती थी कि उसका चरित्र, उसका उसका चरित्र, नैतिकता, उसका ज्ञान और उसके क्रिया और उसकी भावनाएं और उसके जीने का तरीका, आदर्श, ये सारे उसके अनुकूल हों जो समाज को बांध के रखे। ये जो फीलिंग, ये जो भावना थी, ये शुरू से लेकर अंत तक सन्निहित रही। लेकिन धीरे धीरे समय काल परिवर्तित हुआ। आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि उस समय तक एक शिक्षक शिक्षा का कोई एक व्यवस्थित ढांचा नहीं था। गुरु को बहुत ऊंचा स्थान समाज में प्राप्त था, लेकिन उसके बाद भी गुरु बनाए जाते थे या निर्मित किए जाते थे, उनमें कुछ अलग से गुण डाले जाते थे, कोई प्रशिक्षण था, ऐसी चीजें उस समय नहीं थी। ये जो आज हम जिस ढांचे को देख रहे हैं, अगर हम इसमें शुद्ध रूप से कहें तो हमारे देश में शिक्षक शिक्षा व्यवस्था को, को का जो वर्तमान स्वरूप है, इसको लाने का पूरा श्रेय अंग्रेजों को जाता है। 1815 में मैं आपसे बात करना चाहूंगी, विलियम प्रेसिडेंसी ने न्यायिक प्रशासन पर लॉर्ड मोइरा का एक मिनट स्कूल प्रशिक्षण के आवश्यक पक्ष पर एक बहुत अहम बात कही। उन्होंने कहा कि ग्रामीण स्कूलों में जो शिक्षक हैं वो वो नहीं पढ़ा सकते जो हम चाहते हैं। वो कहते हैं चौतरफा जो प्रदूषित वातावरण रहा और लंबी दास्ता रही है, उसमें उन्होंने इन शिक्षकों को उस लायक नहीं छोड़ा कि सरकार के सिद्धांतों को वो विद्यार्थियों में बीजारोपण करे जो कि हम चाहते हैं। वो ये कहते थे कि कहने लगे कि गांव के अध्यापकों को हमें नैतिक मानदंडों की एक छोटी सी संहिता देनी चाहिए और उसे इस प्रकार से दें कि लोग उसे पढ़ें, पढ़ने के बाद उसमें से उसमें जुड़े और लेकिन उसको पढ़ने के साथ उनके आचार विचार में तो परिवर्तन हो, पर किसी धर्म विशेष में पर उनका विद्वेष उत्पन्न ना हो। इससे आप एक बात तो समझ गए होंगे कि सरकार, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगने लगा था कि जो सरकार की, जो उस समय कंपनी की मंशा है वो नहीं पूरी कर पाएंगे शिक्षक। उनको ये था, मतलब सरकार के मंशा के अनुरूप शिक्षा देने वाले शिक्षक उस समय उनको चाहिए था, जो उनको लगता था जो स्कूलों में पढ़ा रहे हैं वो नहीं दे सकते। 1815 से चौवन तक अगर हम शिक्षक शिक्षा के बारे में देखें तो उसके बारे में विचार सुदृढ़ होना धीरे धीरे शुरू हुए थे। उसको इस तरीके से हम देख सकते हैं कि 1825 में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने एक बंगाल गवर्नर को लिखा कि देशी विद्यालयों के ऊपर जन समुदाय की शिक्षा निर्भर है, इसलिए ये आप स्पष्ट जान लीजिए कि अगर एक व्यक्ति शिक्षित होता है तो वो एक देश के बड़े हिस्से में शिक्षा के सुधार का सहभागी बनेगा। धीरे धीरे ये स्पष्ट होने लगा कि जो देसी शिक्षा है, शिक्षक हैं, वही अंग्रेजी जो मंशा के अनुरूप शिक्षा का प्रसार, प्रचार प्रसार करे, इसके लिए बहुत जरूरी कि उनको उस तरीके से तैयार करने का कोई ढांचा तैयार करने का भाव अंग्रेजी शासन में बनना शुरू हो गया था। 1826 में मद्रास गवर्नर टॉमस मुर्नो ने स्पष्ट किया कि सबसे बड़ी आवश्यकता तो ये है कि अध्यापकों को पहले हम प्रशिक्षित करें और इसके लिए ज्यादा से ज्यादा संख्या में हमको प्रशिक्षण विद्यालय खोले, खोला जाना चाहिए। स्पष्ट किया, no progress in education can be made without an a proper better instructor teacher. इस प्रकार से ये तीन निजी संस्थाओं को उन्होंने कुछ धन स्वीकृत कर दिया। और ये मैं आपको बता दूं कि उस समय जो शिक्षा व्यवस्था पर जो रिपोर्ट आई वो थोड़ा स्पष्ट और सकारात्मक रही। उन्होंने कहा कि शिक्षक प्रशिक्षण प्रणाली का काम धीमा तो है और रहेगा, परंतु इसका जो सफल परिणाम है उसको आने में बरसों लग जाएंगे। अब धीरे धीरे ये वो समय आ गया जब अठारह सौ चौवन का था, पहले देश में पहले पहला जो विद्रोह था उसके पहले की बात है। शिक्षक प्रशिक्षण में उन्होंने स्पष्ट किया कि शिक्षकों के प्रशिक्षण में भारी कमी है और अविलंब प्रशिक्षण कॉलेज खोले जाएं। प्रत्येक रेजिडेंसी में एक नॉर्मल स्कूल और रेजिडेंसी शहरों में ये सबसे पहले नॉर्मल स्कूल खुलना शुरू हो गए। अठारह सौ उनसठ में स्टैनले के डिस्पैच ने व्यक्त कर दिया कि प्रशिक्षण विद्यालयों की संख्या कोर्ट ऑफ डायरेक्शन डायरेक्टर के अपेक्षा के अनुरूप सफल नहीं रही। उनको लगता था कम है, जितना वो चाहते थे, उनको लगता था कि अगर अगर अच्छी जितनी हम संख्या में चाहते शायद उतना उनको नहीं लगा। उस समय तक अठारह सौ अगर हम इक्यासी बयासी तक लें तो हमारे देश में एक सौ छह नॉर्मल स्कूल हो गए थे। नॉर्मल स्कूल स्कूल वो है जो ऑलरेडी अब पूर्व से ही ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने यहाँ लंदन में ये ये अपने यहाँ चला रही थी। आप इंग्लैंड में जो ये नॉर्मल स्कूल टीचर्स के ट्रेनिंग के लिए चलते थे, उसी के तर्ज में हमारे यहाँ नॉर्मल स्कूल खोले जाने की व्यवस्था होने लगी। और ये भी मैं आपको बता दूं, ये भी के स्पष्ट कहीं ये सूत्रों से पता चला कि जो ये नॉर्मल स्कूल थे ये शिक्षा शास्त्र का ही प्रशिक्षण देते थे और उस समय उन सारे नॉर्मल स्कूलों को सरकार की ओर से चार लाख रुपए का का जो है अनुदान का प्रावधान भी किया गया था। और एक चीज और भी था कि प्रशिक्षु अध्यापक ज्यादा से ज्यादा जुड़े, इसके लिए स्टाइपेंड की भी व्यवस्था की गई। धीरे धीरे क्या हुआ कि, और एक बात मैं और आपको बताऊं, ये तो स्पष्ट था कि उनको ये उन्होंने पुरुष और महिला दोनों के लिए अलग अलग नॉर्मल स्कूल खोले। महिलाओं की ये भी बात स्पष्ट है कि रिपोर्ट ने ये बताया कि महिलाएं प्रशिक्षण को लेकर बहुत ज्यादा उत्साही नहीं है, जुड़ना नहीं चाहती, इसलिए पृथक महिला नॉर्मल स्कूल खोले जाने का प्रावधान किया। अठारह सौ सत्तावन तक की परिस्थितियां ये रहीं कि महाविद्यालय और विश्वविद्यालयों की संख्या के विस्तार के साथ साथ नॉर्मल स्कूलों की संख्या पर भी उसका असर पड़ा। मतलब कहीं ना कहीं जो शिक्षक शिक्षा व्यवस्था थी उसने हमारे देश में अपना स्थान पाना शुरू कर दिया एजुकेशनल सिस्टम में। और ये बात आप जान लीजिए कि जितना शिक्षा का इतिहास पुराना है, शिक्षक शिक्षा का इतिहास वो पुराना नहीं है, शिक्षक शिक्षा बहुत बाद में आया और नॉर्मल स्कूलों के प्रति धीरे धीरे लोगों का आकर्षण बढ़ने लगा। पर एक चीज और सरकार के सामने व्यवस्था ये हो गई कि जो नॉर्मल स्कूल में पढ़ते थे, जो पढ़ के निकले, उन्होंने सरकार के ऊपर दबाव बनाया कि हमने आपका प्रशिक्षण लिया तो अब आप हमको नौकरी दीजिए। अठारह सौ बयासी की शिक्षा आयोग जब आई तो उसने उच्चतर विद्यालयों के शिक्षण के लिए, प्रशिक्षण के लिए एक अलग से वो जो है पृथक शिक्षण कार्यक्रम की वकालत की और कहा कि उसका स्वरूप और प्रक्रिया थोड़ी उच्चतर स्तर की होनी चाहिए, शिक्षण संस्थानों की सिद्धांतों की व्यवहारिक परीक्षा हो, और ये भी उन्होंने कहा कि जो उत्तीर्ण व्यक्ति हो वही उच्चतर विद्यालयों में वो जाकर नौकरी पाए। इसके साथ में ये भी स्पष्ट किया कि जो स्नातक स्नातक पूर्व छात्रों के लिए पृथक प्रशिक्षण हो, और इसके जो ये सारे रिकमेंडेशंस थे उसके आधार पर छह कॉलेज इलाहाबाद, लाहौर, मद्रास, राजामुंद्री और करसियांग और जबल, जबलपुर में खुले। मद्रास और राजामुंद्री जो स्कूल थे वो नॉर्मल स्कूल थे, और आप ये कह सकते हैं कि हमारे देश में पहला एलटी का प्रशिक्षण, जिसे लाइसेंस ऑफ टीचिंग कहा जाता है, वो इन्हीं दोनों कॉलेज ने नॉर्मल स्कूल से परिवर्तित होकर के एलटी का प्रशिक्षण देना शुरू किया और इस तरीके से, और इनको मान्यता मद्रास कॉलेज ही देता था। और धीरे धीरे इनकी संख्या 50 शिक्षण विद्यालय प्रशिक्षण विद्यार्थी इसमें प्रशिक्षण लेते थे। 19वीं सदी के अंत तक अगर हम देखें तो एक शिक्षक प्रशिक्षण का ढांचा हमारे देश में तैयार हो गया था। बढ़ती आवश्यकता ने शिक्षण प्रशिक्षण की पद्धति, आज भी हम जिसके लिए बहुत परेशान रहते हैं, उसका स्वरूप, विषय वस्तु, संरचना और उसको प्रभावी करने की चिंतन की आवश्यकता पर सरकार का ध्यान केंद्रित करना प्रारंभ कर दिया। 20वीं सदी के प्रारंभ में लॉर्ड कर्जन ने कर्जन ने शिक्षा व्यवस्था के जो परिवर्तन का एक बीड़ा उठाया, उसका कहीं ना कहीं असर हमारे Teacher Education System पे भी पड़ा। मैं आपको बताऊं, पहले Teacher Education शब्द नहीं प्रयोग होता था, पहले टीचर ट्रेनिंग था। बाद में Teacher Education, टीचर ट्रेनिंग से ये शब्द परिवर्तित होकर Teacher Education एक व्यापक अर्थ में इसको प्रयोग करने का प्रयास के रूप में इसको देखा जाने लगा। 1904 की बात यह है कि जब गवर्नमेंट ऑफ इंडियन रेजुलेशन आया तो उसने एक बहुत बड़ी बात कही। उसने ये कहा कि जो भारत, जो विद्यालय में शिक्षक हों वो चरित्र, संख्या, योग्यता के मानक के आधार पे बहुत सुयोग्य होने चाहिए। मतलब आप ये समझ लीजिए कि वो स्पष्ट ये करने लगे कि सुयोग्यता विद्यालयों में काम करने की टीचर्स में डाली जाए, पर उनका चरित्र और भी मानक के अनुरूप होना चाहिए। मतलब जो एक कैरेक्टर बिल्डिंग वाला जो अप्रोच है, जो शायद आज भी हम पा नहीं पाए कि टीचर के रूप में कैरेक्टर, टीचर के रूप में पर्सनैलिटी, टीचर के रूप में हमारा परसेप्शन, टीचर के रूप में हमारे एथिक्स, टीचर के रूप में हमारा प्रोफेशनलिज्म, ये हम आज भी नहीं पा पाए। लेकिन इसको स्वतंत्रता के पूर्व अंग्रेज भी इस बात को समझते थे कि ये being a teacher it is necessary for a teacher to be having all the uh, all the uh, characters, all the uh, main qualities to uh, for have, having a, uh, a quali- having a effective teacher. तो वो जो चीज थी वो कहीं ना कहीं इस बात पर दबाव बनाने लगी कि हमें TeacherEducation का जो पूरा अप्रोच है उसको देखने की जरूरत पड़ेगी। दूसरी बात ये थी, शिक्षक प्रशिक्षण की जो न्यूनतम अवधि है उसको दो वर्ष किया किया गया। और जो एक बात है देखिए आज भी नहीं हो पाया, वो था कि उन्होंने ये कहा कि जो ग्रामीण स्कूलों में, जैसे हमारे प्राइमरी बेसिक जो स्कूल है उसके बारे में आगे मैं चर्चा करूंगी, मैं सभी स्तर के, तो उन्होंने उसमें क्या था, वो ग्रामीण स्कूलों में जो टीचर स्कूल में काम कर रहे हैं उनको कृषि शिक्षा में भी प्रशिक्षित किया जाए, जो हो नहीं पाया। और इसके साथ में जो स्नातक पढ़े हुए लोग हैं उनको एक वर्ष का और विश्वविद्यालय से उपाधि मिलनी चाहिए। और एक बात और है, पाठ्यक्रम में शिक्षा के सिद्धांत और व्यवहारात्मक शिक्षण सम्मिलित कर लिया गया, प्रायोगिक विद्यालय से संबद्ध कर दिया गया। ये सबसे बड़ी समस्या है। जब तक नॉर्मल स्कूल थे, हर एक normal schools normal schools were having their own practicing schools, but we all most of the Teacher Education institutions are lacking this. तो ये जो प्रॉब्लम थी ये आज हम इसको लैक कर रहे हैं, लेकिन उस समय भी इसके लिए दबाव था कि हर शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान के साथ एक प्रदर्शनात्मक विद्यालय होना चाहिए। और एक ये भी जो सबसे बड़ी बात है जो हम आज भी लैक कर रहे हैं कि महाविद्यालय और प्रशिक्षण महाविद्यालय के विद्यालय के मध्य, प्रशिक्षण महाविद्यालय और विद्यालय जहां उसको पढ़ना पढ़ाना, उनके बीच में एक बहुत ही सुंदर जीवंत संबंध होना चाहिए। ये जो चीज थी ये आज भी हम नहीं पा पाए, लेकिन इसका इसके लिए संस्तुति पहले पूर्व में ही अंग्रेजों के जमाने में भी शिक्षक शिक्षा व्यवस्था में इसकी अनिवार्यता बोली गई थी। 1913 में रिजोल्यूशन ऑफ एजुकेशन पॉलिसी ने घोषित किया कि शिक्षा की आधुनिक जो पद्धति है उसमें बिना शिक्षा प्रशिक्षण के योग्यता प्रमाण पत्र के शिक्षण की अनुमति नहीं दी जाएगी। अब आप समझ सकते हैं कि जैसे इस चीज की अनिवार्यता कर दी गई तब तो बस स्थिति ये बन गई कि जिसको भी टीचर बनना है वो पहले टीचर एजु टीचर ट्रेनिंग का अनिवार्य सर्टिफिकेट उसके पास होना चाहिए। 1917-19 में कैलकाटा यूनिवर्सिटी कमीशन, जो कैलकाटा यूनिवर्सिटी कमीशन था उसने भी इस बात पर अपना मत प्रकट किया कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में हमें प्रशिक्षण संस्थान खोले जाना चाहिए और एमए एमए में एजुकेशन एज ए सब्जेक्ट और डिसिप्लिन इंक्लूड हो। और दूसरी बात यह है कि हर एक विश्वविद्यालय में शिक्षा का एक विभाग स्थापित होना चाहिए और बीए और एमए में education as a discipline include हो। ये जो चीज़ थी उस समय से आप मान सकते हैं कि हमारे देश में शिक्षा शास्त्र की पढ़ाई एक विषय के रूप में प्रारंभ हो गई स्नातक और परास्नातक स्तर पे। उन्नीस सौ उनतीस में हटाक कमेटी ने भी थोड़ी सी रिपोर्ट दी। उसने कहा शिक्षकों के स्तर का उन्नयन करने की आवश्यकता है, शिक्षकों की अवधि का विस्तार की आवश्यकता है, शिक्षा के सेवा शर्तों में सुधार की आवश्यकता है, प्राथमिक शिक्षकों के लिए सेवाकालीन शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम की जरूरत है। क्योंकि आपको मैं बता दूं, जब हम स्वतंत्र हुए तब भी मैं नाइनटीन एटी, एटी, एटीज तक ये स्थिति थी कि हमारे अधिकांश प्राथमिक विद्यालयों में अप्रशिक्षित शिक्षक कार्य कर रहे थे। उनके लिए पहले से ही in service teacher education system को, को ज़्यादा मात्रा में स्टेबलाइज करने का, या हम कह सकते हैं उनको, उनको ज़्यादा महत्व देने की बात प्रारंभ से ही शुरू हो गई थी। फिर जब कमे, committee on recruitment training and conditions of service of teachers ने टीचर्स के सेवा, टीचर्स के प्रशिक्षण की अवधि तय की। वो अवधि कुछ इस प्रकार की थी कि जो पूर्व प्राथमिक टीचर बनेगा उसको दो वर्ष की, प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनने के लिए दो वर्ष की, बुनियादी माध्यमिक, वरिष्ठ बुनियादी और माध्यमिक में लिए तीन वर्ष की, जो नॉन ग्रेजुएट है वो दो वर्ष की, और जो ग्रेजुएट हैं जो हाई स्कूल में टीचर बनेंगे वो एक वर्ष की करेंगे। जो आज हम बीएड की ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप इसको देख समझ सकते हैं कि बीएड की ट्रेनिंग जो हम दे रहे हैं ये वो, वो उस समय उसी रूप में ये आई थी। 1944 में सर्जन कमेटी ने मांगा, मान लिया कि देखिए नॉर्मल स्कूल और जो, जो हमारे शिक्षा के जो डिफरेंट लेवल्स हैं, pre primary, primary, upper primary, secondary, higher secondary, इनके लिए अलग-अलग स्तर के शिक्षक प्रशिक्षण खोले जाने की आवश्यकता है और इनके लिए अलग-अलग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम की घोषणा किए जाने की भी आवश्यकता है, उसकी व्यवस्था बनाई जानी चाहिए। एक बात और उन्होंने कहा, सुयोग्य व्यक्तियों का चयन होना चाहिए, जो वाकई टीचर बनना चाहते हैं उन्हीं का ही सिलेक्शन हो। और दूसरी बात है कि रिफ्रेशर कोर्स के को बढ़ावा दिया जाए। रिफ्रेशर कोर्स को आप समझ सकते हैं, इस शब्द को आज हम लोग सभी स्तर पे रिफ्रेशर और ओरिएंटेशन लेते हैं। ये चीज़ अंग्रेजों के ज़माने से ही आ चुकी थी और अनुसंधान की ज़्यादा से ज़्यादा प्रविधियां Teacher Education System में इंक्लूड की जाएं, जिससे कि शिक्षक शिक्षा में नवाचार इंक्लूड हो और जो परिवर्तन है उसको हम अनुसंधान के माध्यम से देख सकें और अध्यापन अभ्यास को सुदृढ़ किया जाए, जो कि आज भी सबसे ज़्यादा नेग्लेक्टेड है। टीचिंग प्रैक्टिस हमारा जो कि सबसे ज़्यादा अनिवार्य है, पर वो सबसे ज़्यादा नेग्लेक्टेड है। ये जो, ये जो, ये जो बात थी ये उस समय भी बहुत एम्फेसाइज की गई थी। मैं इसीलिए आपको बता रही हूँ कि प्रॉब्लम हमारी कहाँ कहाँ रही और कहाँ से लेकर ये आज तक चली आ रही है।
अब उसके बाद आप समझ सकते हैं कि ये समय बदलने लगा। बंगाल का विभाजन हो गया 1905 में और देश पूरा जो है वो राष्ट्र भाव से एकदम उमड़ पड़ा और जो राष्ट्रीयता की भावना थी वो मनुष्य के जीवन के हर पहलू को अनुप्राणित करना प्रारंभ कर दिया। अब इससे शिक्षा व्यवस्था भी बाहर नहीं रह सकती थी। गोखले और एनी बेसेंट जैसे जो राष्ट्रीय नेता थे, उन्होंने अंग्रेजी अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था और प्रशिक्षण व्यवस्था के विरोध में स्वर उठाना शुरू किया और उसको धार दिया। उन्होंने कहा कि वो ऐसे टीचर तैयार कर रहे हैं जो अंग्रेजियत के गुलाम रहे। तो इसलिए प्रशिक्षण व्यवस्था से लेकर शिक्षा व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जो भारत को भारतीय संस्कृति सभ्यता के अनुरूप उनको जीवन जीने के लिए तैयार करे। और ये जो ये जो भावना थी, ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े परिवर्तन को रेखांकित करना शुरू कर दिया। उस समय जो बहुत बड़ी समस्या थी वो क्या थी कि राष्ट्रीय शिक्षा का स्वरूप क्या हो, इसको कैसे तय किया जाए, इन संस्थानों के लिए योग्य शिक्षक कैसे तैयार की जाए, प्रशिक्षण का स्वरूप कैसा हो, राष्ट्रवादी संस्थानों को उनकी और उनकी उपाधियों को मान्यता कैसी दी जाए। और इसी बीच में आप ये समझ सकते हैं कि ये जो हम लोगों का धीरे धीरे जो टीचर्स टीचर ट्रेनिंग जो सिस्टम था, उसमें एक एक उसके प्रति एक राष्ट्रवादी जो दृष्टिकोण था वो भी बनना प्रारंभ हुआ कि teachers should be made according to the aspiration of nation, जैसा राष्ट्र को चाहिए वैसे शिक्षक बनाए जाने चाहिए। अब स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात ये बहुत मान्यता बलवती हो गई कि प्रशिक्षण कार्यक्रम को बहुत ज्यादा अर्थपूर्ण बनाया जाना चाहिए और प्रशिक्षण कार्यक्रम को सारगर्भित बनाया जाना चाहिए। पर मैं प्रॉब्लम्स की बात कहूंगी, प्रॉब्लम रही। At that time we were struggling for the quality as well as quantity. दोनों के लिए हमारे सामने समस्या थी। हमारे पास क्वालिटी की भी समस्या थी, क्वांटिटी की भी समस्या थी। बहुत बड़े जैसे जैसे हमको ये लगना लगा लगने लगा कि संपूर्ण साक्षरता, प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण, जो बड़े बड़े लक्ष्य हमारे आ, आगे आने वाले थे और शिक्षा का जिस रूप में प्रचार प्रसार हमें करना था और दे, देश को आत्मनिर्भर बनाना था, उसके लिए बहुत जरूरी था कि कॉम्पिटेंट टीचर्स हमारे हर एरिया के लिए तैयार हो। और ये जो प्रॉब्लम थी हमारे सामने वो बहुत बड़ी थी। और दूसरा ये था कि हमको we were fully confused of setting new goals, new ideas, new approaches for teacher education. और दूसरी बात ये थी कि शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों के प्रति आकर्षण तब बढ़ने लगा था। मतलब प्रशिक्षण कार्यक्रमों के प्रति आकर्षण बढ़ने का मतलब आप समझ सकते हैं कि और ज्यादा प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए जाने चाहिए। इसके लिए एक दबाव बना हुआ था कि हमको चला चलाना है और उसे उसे चलाने के कौन से मानदंड होंगे, किस प्रकार से वो चलाए जाएंगे, ये एक दबाव गवर्नमेंट के सामने था। अब धीरे धीरे आप समझ ही सकते हैं कि उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया, लेकिन जो हमें आज़ादी के बाद जो सबसे बड़ी विरासत में मिली ना जो शिक्षा व्यवस्था, वो उसमें जो सबसे बड़ी बात थी वो देश को एक शिक्षक प्रशिक्षण का एक व्यवस्थित ढांचा मिल गया।
ढांचा एक ऐसा था जो प्रशिक्षण कार्यक्रम चला रहे थे, भले वो ढांचे उसी प्रकार से काम कर रहे थे जैसे अंग्रेज चाह रहे थे, लेकिन वो चल रहे थे। नॉर्मल स्कूल चल रहे थे, बीएड के पाठ्यक्रम चल रहे थे। प्रशिक्षित अध्यापकों को बहुत ज़्यादा सक्षम माना जाता था। 1948 में माध्यमिक स्तर के 10 प्रशिक्षण जो संस्थान थे जो हमें मिले थे, उन्नीस सौ पंचानवे आते आते उनकी संख्या 633 हो गई। Teacher training college, normal school और विश्वविद्यालयों में शिक्षा विभाग प्रशिक्षण कार्यक्रमों को संचालित कर रहे थे। अब शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौसठ छाछठ ने भी कुछ विचार दिए। उसने कहा कि अप्रशिक्षित जो शिक्षक हमारे यहाँ काम कर रहे हैं उनको शीघ्रतिशीघ्र हमने प्रशिक्षित किए जाने की आवश्यकता है। उनके लिए चाहे हम ग्रीष्मकालीन हम कोर्सेज चलाएं, उनके लिए हम कोई वैकल्पिक पाठ्यक्रम चलाएं, हम जो भी व्यवस्था हम कर सकते हैं करें, लेकिन अब ज़रूरत इस बात की है कि हमारे देश में जितने भी अप्रशिक्षित अध्यापक कार्य कर रहे हैं उनको हम प्रशिक्षित कर दें, जिससे कि हमारे जो टीचर्स हैं वो हमारे नेशन के एस्पिरेशन, नेशन नेशन के जो गोल्स हैं उसके अनुरूप वो आने वाली पीढ़ी को दक्ष कर सके। साठ के दशक में एक और बहुत बड़ी बात हुई कि शिक्षा शिक्षक शिक्षा में पत्राचार माध्यम प्रारंभ हो गया। ये भी एक नया चीज था और वो उसका मात्र सिर्फ मतलब यही था कि जो अप्रशिक्षित अध्यापक हैं और काम कर रहे हैं वो पत्राचार माध्यम से अपने आप को प्रशिक्षित कर ले। तो इसके बाद ये 1971 में ये बंद भी हो गया, लेकिन ये आ, ये प्रारंभ ये जो है ये आ, चला 1971 तक। 70 के दशक में कई विद्यालय विश्वविद्यालयों में बीएड पाठ्यक्रम शुरू हुआ। उन्नीस सौ छियानवे तक ये संख्या 24 थी, पर अब अधिकांश विश्वविद्यालय और महाविद्यालय बीएड के पाठ्यक्रम चलाते हैं। उन्नीस सौ ये एनसीईआरटी ने उन्नीस सौ अठहत्तर अट्ठासी में शिक्षक प्रशिक्षण के लिए पाठ्यक्रम का एक बहुत बड़ा ढांचा तैयार किया। और उन्नीस सौ तिरानवे में आप सभी जानते हैं कि एक संसदीय अधिनियम के बाद National Council for Teacher Education ने देश भर में शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम के स्वरूप को निर्धारण करना और देखरेख करना प्रारंभ कर दिया। ये जो चीज था ये चला आया, लेकिन मैं आपको बात बताऊं कि 1986 राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई उसने प्राथमिक शिक्षक शिक्षा का पूरा अमूलचूल परिवर्तन कर दिया। ये आप समझ के रखिए। वो पहल वो जो एक एक ये एक ऐसा कदम था प्रोग्राम ऑफ एक्शन के तहत कि प्रत्येक जिले में एक जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की गई। ये सिर्फ प्रशिक्षण संस्थान दोनों प्रकार के प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाता था, इन सर्विस सेवाकालीन शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान और सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान, दोनों ही प्रकार के प्रशिक्षण कार्यक्रमों को चलाना इन्होंने शुरू किया। और मैं आपको बता दूं, जो ये प्रशिक्षण कार्यक्रम चलते थे उसका नाम था बीटीसी। और उस समय तक हमारे देश में कई प्रकार के प्रशिक्षण कार्यक्रम चलते थे, जो मुख्यतः LT licence of teaching, BTC.
जो अब डीएलएड हो गया है, PTC primary teacher certificate, ETC elementary teacher education, NTT nursery teacher education, DED diploma in education, TTC teacher training certificate, JBT junior basic training, BEd bachelor of education और एमएड मास्टर ऑफ एजुकेशन। ये जो आप ये सारे डिग्री देख रहे हैं ये हमारे चलना शुरू हुए। मैं आपको ये भी बता दूं, ये पत्राचार माध्यम से बहुत दिन तक चले, अभी भी ये औपचारिक माध्यम से फॉर्मल एजुकेशन में तो चल ही रहे हैं, उसके साथ में ये डिस्टेंस एजुकेशन मोड से भी इसमें डिप्लोमा के रूप में और ये सर्टिफिकेट कोर्स और डिग्री के रूप में ये चल रहे हैं। इस प्रकार से ये चल रहे, ये पाठ्यक्रम आज हमारे इन रूप में ये चल रहे हैं। मैं दूसरी बात आपसे जो कहना चाहती हूँ कि डाइट जब खुले, मैं खुद आपको बताऊं, उस समय मैं बीटीसी की ट्रेनिंग कर रही थी, मेरा एक साल नॉर्मल स्कूल में बीता, दूसरा साल ऐसा हुआ मेरा उस समय डाइट खुल गया और उस समय वो इलाहाबाद था, कौशाम्बी नहीं था। इलाहाबाद डाइट को हम लोगों ने स्वयं उस उस पूरे डाइट की का को जो बनने के बाद उसको सजाना, उसके हर उसको इतना समृद्ध किया गया उसको संसाधनों से कि उसको इस रूप में समृद्ध किया गया कि वो डिस्ट्रिक्ट जो है वो रिसोर्स सेंटर के रूप में डाइट काम करेंगे और ना केवल वो Teacher Education System को ठीक करेंगे, बल्कि वो सरकार के जो जिला स्तर पे प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण, सबके लिए शिक्षा, समानता के लिए शिक्षा जैसे गोल जो उस समय सेट हुए थे एनपी के, उनके देखरेख में जितने भी कार्यक्रम चलेंगे उसका सबको को, का, को जो है ये देख रेख डाइट करेगा। तो डाइट एक बहुत बड़े सेंटर के रूप में स्टेब्लिश हुए और इस समय हमारे देश में 600 से अधिक डाइट काम कर रहे हैं। जिस ये काफी लंबे समय तक चला कि जब बीटीसी एक ऐसा बीटीसी प्रशिक्षण केवल डाइट चलाते थे और डाइट ही डाइट एक जिले लेवल पे एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन करके अपने प्रशिक्षणार्थी चुनते थे और वाकई सच ये है कि जो डाइट में प्रशिक्षण ले लेते थे उनके वो जो सर्टिफिकेट बीटीसी का होता था वो श्योरिटी ऑफ जॉब था, मतलब प्रशिक्षण आपने लिया तो आपको नौकरी मिलेगी। और वो प्रशिक्षण मैंने भी लिया है डाइट में, मैं आपको बताऊं वो वो प्रशिक्षण एक जीवन को एक अलग जगह पे ले गया। शिक्षक के रूप में उसने जिस तरीके से मुझे, मैं स्वयं उसको महसूस करती हूँ कि जिस प्रकार से उसने मुझे जड़ से जोड़ा, एक एक जड़ से लेकर के, और आज अगर मैं कहूँ मैंने एमएड करके ऊपर तक डाली तक देखी तो जड़ मेरा जो है वो डाइट के प्रशिक्षण ने प्राइमरी जो Teacher Education था उसने बनाया। तो मतलब वो क्वालिटी थी जब डाइट वो प्रशिक्षण देते थे, और क्योंकि उनके पास अपने प्रैक्टिसिंग स्कूल थे, दो साल का था, बहुत इंफेसाइज करते थे, टीचर्स वहीं से वहीं रहते थे, खूब मेहनत कराते थे, और पूरा का पूरा ज्यादातर जो पूरा का पूरा था वो practical oriented, practical practically sound करते थे, पर्सनालिटी डेवलप करते थे, और चौबीसों घंटे एक ट्रेनिंग का एनवायरनमेंट हम लोग बना करके उसमें रहते थे। लेकिन समय बदला, अब उसके उसी उसी में मैं आपको बताऊं, वो वही वही डाइट जो ये करते थे, समय बदला। आज अगर हम देखें तो डाइट के अतिरिक्त तमाम उसे अन्य जो सेल्फ फाइनेंस अन्य कॉलेजेस को भी बीटीसी की ट्रेनिंग चलाने का मान्यता दी गई, और उसके साथ में डीएलएड जो अब वो परिवर्तित करके दो साल का डीएलएड हो गया। लेकिन जो डाइट अपने यहाँ तीस पचास बच्चों, लड़कियाँ, पचास लड़के या जो तीस या तीस, जो बैच बना करके, जो वो दबाव बना के जो क्वालिटी मेंटेन करता है, वो अब डाइट के लिए आसान नहीं रह गया। जब वो कॉलेजेस में चलने लगा तो वो जो चीज़ थी, वो जो भावना थी, जो वो, जो एक श्योरिटी ऑफ़ जॉब थी, जो क्वालिटी थी, वो कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन में आ गई। तो वो जो चीज़ थी वो आज आज क्या है, आज आप खुद देख रहे हैं, मैं उस पर क्या आपको बात बताऊँ, बीटीसी कर लो, बीएड कर लो, कोई भी टीचर, उसके बाद आपको टेट देना, उसके बाद सुपर टेट देना, मतलब ये आप स्पष्ट जान लीजिए कि हमारी दी हुई ट्रेनिंग इस लायक नहीं है, या हमारे पास वो विद्यार्थी उस लायक नहीं आता कि टीचर बन पाए, या हम उस लायक ट्रेनिंग नहीं देते कि वो अच्छा शिक्षक बन पाए, या वो पाठ्यक्रम में कोई कमी है, या हमारे दिया हुआ प्रशिक्षण विद्यार्थी को विद्यालय से नहीं जोड़ पाता। कहीं ना कहीं वो सारी चीजें हैं जो इस बात पर, इस इस बात पर आपको खुद सोचना चाहिए कि अगर किसी एक बड़े लेवल पे प्रशिक्षण के बाद भी उसको एक परीक्षा निकालनी हो, टीचर बनने के लिए एक से अधिक परीक्षा निकालनी हो, तो इसका मतलब आप समझ लेना चाहिए कि हम क्वालिटी या हम उसके अनुकूल, उस शिक्षा व्यवस्था के अनुकूल शिक्षक तैयार नहीं कर पा रहे हैं। ये प्रॉब्लम हमारी बढ़ती जा रही है। हम भले ये कहें कि हमारी क्वांटिटी बहुत बढ़ गई, क्वांटिटी तो इतनी हो गई कि नीट बेस तो खत्म हो चुका है, नीट बेस्ड TeacherEducation नहीं है, हमें जितना चाहिए उतना नहीं है। हमारे पास हर वर्ष लाखों बेरोजगार शिक्षक प्रशिक्षक हम पैदा कर दे, शिक्षक छात्र अध्यापक छात्र अध्यापिका हम पैदा करते हैं और शिक्षक प्रशिक्षक भी हम पैदा करते हैं। जो प्रशिक्षक, जो एमएड और बीएड और बीटीसी की ट्रेनिंग करने के बाद बहुत लंबे समय तक संघर्ष करते हैं, तब वो कहीं टीचर बन पाते हैं। अब मैं आपको दूसरी बात बताऊं, दूसरा ये था कि इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग भी डाइट करवाएगा। जो डाइट अपने इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग कराता था, उसके लिए वो पूरे जिले भर के TeacherEducation टीचर जो प्राइमरी टीचर थे उसके लिए वो दावेदार था। दोनों बात मुझे करनी चाहिए, क्योंकि जब TeacherEducation की बात हो रही है तो इन सर्व प्री सर्विस पर बात करके बात नहीं बनेगी। इन सर्विस की स्थिति देखिए, इन सर्विस की स्थिति आप बहुत कुछ जानते हैं। इन सर्विस की स्थिति ये हो गई कि जब टीचर्स को को इसके लिए तैयार किया जाए कि वो टीचर्स इनोवेटिव हों, क्लास में इफेक्टिव हों, उनके अप्रोच हमेशा नए हों, टीचर स्टूडेंट्स सेंट्रिक पढ़ाएं, नए नए टीचिंग मेथड्स को अप्लाई करें, नए क्लासरूम सिचुएशंस के लिए अपने आप को तैयार करो, और अगर गवर्नमेंट के कोई नए गोल हैं तो उसको वो क्लास तक ले जाएं। जैसे सर्व शिक्षा अभियान ने ही teacher pre in service teacher training कराई और उसको उसकी देख रेख डाइट को करनी थी और वो ब्लॉक लेवल पे चलाया जाता है, सारे शिक्षक वहां बारी बारी से जाते हैं। अब स्थिति क्या हो गई कि जो पहले से कर रहे हैं टीचर्स टीचर्स वो वहां जाते हैं, जाने के बाद भाव ये होता है कि किसी तरह हमारे सात दिन पूरे हो, पंद्रह दिन पूरे हो, इक्कीस दिन पूरे हो, और ये ना केवल उसी में स्थिति है, बल्कि ये हायर एजुकेशन में, माध्यमिक एजुकेशन में भी अगर जहाँ पर हम रिफ्रेशर और ओरिएंटेशन कोर्सेज करते हैं, हम ज़्यादा एम्फेसाइज इसी बात पर करते हैं कि हमें सर्टिफिकेट मिले, हमारी किसी तरह बीस इक्कीस दिन हो जाए, हमारी वहाँ पर किसी तरह उपस्थिति बनी रहे। मैं ये नहीं कहती ऐसा हंड्रेड परसेंट है, लेकिन जितना टीचर का डेडिकेशन होना चाहिए, जितना प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए, जितना प्रोफेशनल एथिक्स होना चाहिए, जो अप्रोच होना चाहिए, जो उसका व्यू होना चाहिए, जो उसकी पॉजिटिविटी होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं गायब रहती है। तो प्रशिक्षण में ना ये केवल इन सर्विस में बना हुआ है, स्थिति क्या है, डाइट भी उसमें एक टीचर को लास्ट में भेज देता है, जो वहाँ पर बता देता है कि जिस तरीके से चले वो काम। मैं क्योंकि इन सर्विस प्री सर्विस दोनों ही ट्रेनिंग मैंने डाइट से ली, मैं इतनी सौभाग्यशाली हूँ। लेकिन मैं एक आपको बात बताऊँ, ट्रेनिंग में अगर सीखा जाए तो ऐसा नहीं कि ट्रेनिंग में अच्छी चीजें बताई नहीं जाती, बहुत कुछ तो वो चीजें बताई गई जो हम लोग को बचपन में लगता था कि कैसे ये संभव है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं उसमें उदाहरण भी आपको देना चाहती हूँ कि एक बिंदु के चारों तरफ एक 360 अंश के कोण होते हैं। ये मुझे समझ में नहीं आता जब मैं छोटी थी, लेकिन जब मैं इस बात को बाद में समझ पाई तो ये बच्चों को हम कैसे समझाएं, इसको बहुत ही खूबसूरती से हमने जब बीटीसी की ट्रेनिंग ली तो मुझे बताया गया। इसी प्रकार विज्ञान के शिक्षण में भी मैंने देखा कि बहुत अच्छे अच्छे तत्व तथ्य बताए गए। बात यह है कि अगर शिक्षक सीख लिया और सीखने के बाद वो कक्षा में ले जाके जो लैब टू लैंड है वो होता ही नहीं। हम कक्षा में जाने के बाद ना तो कुर्सी से उठना चाहते, कुर्सी से उठ भी गए तो जडारी बनाए उसी से पढ़ाना चाहते, और तो और जिन जिन विषयों में पुस्तकों का प्रयोग नहीं करना उसमें भी हम प्रयोग करते हैं। तो जो हम लेकर के प्रोफेशनल, जो हम प्रोफेशनली जिस प्रकार से प्रिपेयर होके आते हैं, आखिर क्या कारण है कि वो कक्षा तक नहीं जा पाता? ये जो प्रॉब्लम है ये ना तब खत्म हुई नहीं आज खत्म हुई। मेरे खुद के भी इस पर प्रोजेक्ट्स हैं, मैंने इन ट्रेनिंग प्रोग्राम के चलने के बाद एक प्रोजेक्ट भी किया था इसी को देखने के लिए कि टीचर्स इसके बारे में क्या सोचते हैं और how they are using their gain acquired knowledge which they acquired from the training program, how they are using that acquired knowledge in their day to day classroom situation. मुझे रिजल्ट बहुत अच्छे नहीं मिले। तो मेरी कहने का ये मतलब है कि शिक्षक अगर कोई भी प्रशिक्षण कार्यक्रम शिक्षक को दायित्व के लिए तैयार नहीं करता, शिक्षकों को इसके लिए नहीं तैयार करता कि वो कैसे जा करके उनको पढ़ाए, उनके उनको इसके लिए उनका व्यक्तित्व नहीं वो बदल पाता, उनके मनोभाव नहीं बदल पाता, उनके सोचने का तरीका नहीं बदल पाता, उनमें प्रोफेशनलिज्म, उनमें उनमें वो व्यावसायिक नैतिकता नहीं ला पाता, तो व्यवसाय का बोध नहीं करा पाता, तो वो क्या कैसा प्रशिक्षण है। तो ये जो मेरे कहने का ये मतलब, मैं फिर डाइट के डाइट में मेरे डाइट को लेकर के मेरा क्रेज था, मेरा खुद का रिसर्च भी उसी पर है। तो वो जो मुझे लगा कि जो डाइट जिन आदर्शों को लेकर के, जिस भाव को लेकर के डाइटों की डाइट्स की स्थापना हुई, डाइट से पहला तो ये कि वो शायद उस काम को उतने अच्छे से करे कर नहीं पाए, और अगर करना भी चाहते थे तो बाद में गवर्नमेंट ने इतना डिसेंट्रलाइज किया कि जगह जगह बीटीसी और डीएलएड हो गए, तो अब डाइट की भी अपनी सीमाएँ हो गई। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि ये प्रशिक्षण कार्यक्रम आप खुद है, अगर उस उसका कारीगर अच्छे तरीके से प्रशिक्षित नहीं है तो कितनी बढ़िया वो बिल्डिंग बनेगी, ये तो आप खुद सोचिए। तो कारीगर कहीं से भी बन जा रहे हैं, कारीगर के पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब वो आपको ये भी मालूम है कि हमारे प्रशिक्ष, हमारे जो प्रवेश परीक्षाएं वो किस प्रकार की हैं। हमारे प्रवेश परीक्षा में वो पास होके नहीं आता जो टीचर बनना चाहता, वो पास होके आता है जो आईएएस बनना चाहता है, जो पीसीएस बनना चाहता है, जो कोई और व्यवसाय में जाना चाहता है, वो क्योंकि अच्छा अच्छे तरीके से वो प्रिपेयर होता है, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम देता है, तो सबसे हाई मेरिट में वही आता है और फिर वो कभी क्लास में नहीं आता। ये जो परिस्थिति है ये आज भी एराइज कर रही है। तो ये जो थी, ये जो चीज चीज थी, ये डाइट ने जिस तरीके से ये बदला, नॉर्मल स्कूल सब बदल गए, अब वहां पे डाइट है, बड़ी खूब सुंदर सुंदर बिल्डिंग है, सब कुछ अच्छा है। आपको ये मालूम है कि सबसे बड़ी संख्या प्राइमरी की है और वो बेस है, हमारी बेस है, और बेस जितनी मजबूत होगी वो वो बेस मजबूत करेगी माध्यमिक को, माध्यमिक जितना मजबूत होगा वो मजबूत करेगा हायर एजुकेशन को। हर एक जो स्तर की शिक्षा है वो एक दूसरे स्तर की शिक्षा को ढा ना केवल सहारा देती है बल्कि उसको प्रभावित भी करती है। लेकिन हमारी समस्या तो वहीं से शुरू हो गई। अब परिस्थिति ये है, परिस्थिति ये हो गई कि हम लगातार परिवर्तन पे परिवर्तन करते हैं और परिवर्तन का ये स्थिति हो गया कि हम लगातार परिवर्तन करते हैं, उसको देख भी नहीं पाते कि हमने उन परिवर्तनों को किस, कहाँ तक किस रूप में हम उसे कर पाए, कहाँ तक वो ठीक हो पाया, कहाँ तक वो हमारे हमारे अनुकूल हो पाया। और नेशनल नॉलेज कमीशन 2007 आया, उसने भी टीचर्स के दायित्व के बारे में, टीचर की सहभागिता भागीदारी के को सुनिश्चित, national curriculum framework for teacher education 2010 ने teacher education system teacher education system में गुणवत्ता बनी रहे तो नाक के नैक के साथ उसको जो है वो आ, मतलब जोड़ा, नैक के साथ जोड़ा और उसके उसी तभी से टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट शुरू हुआ। अब ये जो चीज़ थी उसके बाद आप जानते हैं कि एक जो मुझे सबसे बड़ी बात कहनी थी कि जिस जिस जगह पे डॉक्टर गलत काम कर रहा है, आज आप टीवी में देख रहे हैं जिस महामारी से हम गुजर रहे हैं, आज डॉक्टर्स हमारे फ्रंट लाइन पे जो है वो वॉरियर्स हैं, उनको फ्रंट लाइन पर लड़ना, उनसे किसी प्रकार की हम कमी की गुंजाइश नहीं कर सकते, क्योंकि अगर कमी हुई तो जान गई। शिक्षक तो हमेशा नेशन के फ्रंट लाइन वॉरियर है, क्योंकि नेशन कितना मजबूत होगा सबसे पहले शिक्षक को ही लड़ना है। लेकिन हमारा कहीं दायित्व ही नहीं हमारा निर्धारित हो पाया। हम हमारी परिस्थितियां चेंज होती रही, बदलती रही। अगर हम दो वर्षीय हम अगर हम बीएड की बात करें, बीएड दो वर्षीय करीब 2014 से हो गया, अब चार वर्षीय की बात हो रही है। अगर हम एमएड की देखें, एमएड के बात बारे में सोचें तो 2018 या 17 से दो वर्षीय एमएड भी हो गया, बीएड दो वर्षीय हो गया। परिस्थितियां जहां की तहां रही। एक वर्ष में तो विद्यार्थियों को कक्षा तक बुलाना कक्षा में उनकी, उनके उनके रुचि को बनाए रखना, प्रशिक्षकों की रुचि को बनाए रखना, ठीक से जो है प्रशिक्षण कार्यक्रम को चलाते रहना, उनमें क्रिएटिविटी, सृजनात्मकता बनाए रखना, डेडिकेशन अपने व्यवसाय के प्रति बनाए रखना, प्रोफेशनल प्रोफेशनल जो है परसेप्शन उनमें बनाए रखना, ये हमारे लिए सदा से समस्या रही। आज भी अगर हम जिन समस्याओं की बात करते हैं उसमें यही है कि हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम लाइफ स्किल्स नहीं देते, हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम सब्जेक्ट नॉलेज नहीं देते, हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है इन जो है वो डेडिकेशन प्रोफेशन के प्रति नहीं पैदा करते। They are not creating creativity, they are there are selection problems, they are problems of motivation towards profession. अगर इसे हम दोनों के उसमें देखें, भाव में देखें, तो teacher educators are not motivated as well as trainees are also not motivated. हमारा जो पर्यावरण है वो कहीं भी ऐसा नहीं है कि वो विद्यार्थियों को बांधे रखे। मैं देखिए इस संदर्भ में बात नहीं कर रही कि uh, हमारे साथ जुड़े हुए ये सोच रहे हो कि हम बहुत अच्छा चलाते, मैं ये बात नहीं, मैं एक साधारण बात कर रही हूँ। और ये एक ऐसी समस्या जो आपको कहीं भी लिखी हुई मिल जाएगी, लेकिन बात ये कि अगर हमारा शिक्षक शिक्षा चौराहे पे ही खड़ी है, इसका मतलब ये कि कहीं भी वो चलने की स्थिति में आई नहीं। तो मेरे कहने का यही मतलब है कि आज हम लगातार परिवर्तन पे परिवर्तन, रोज नई चीजें हम डाल रहे हैं, रोज नए सिरे से हम तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ढाक के तीन पात हो जाते हैं। हमारी परेशानी ये है कि जिस जो एक भावना, जो एक प्रभाव, जो एक एक एंजाइटी हमें प्रोफेशन के प्रति होनी चाहिए, वो हम कहीं ना कहीं उसको लैक करते हैं। स्थिति ये बन बन चुकी है कि हमने शिक्षक प्रशिक्षण, प्रशिक्षण क्या होता है? प्रशिक्षण वो है जो एक किसी काम को करने की पूरी टेक्निकली उसमें उसको साउंड कर दे। प्रशिक्षण से शिक्षक शिक्षा हो गई। अब स्थिति क्या है, शिक्षक शिक्षा तो हो गई, शिक्षा तो कहीं समाहित हुई नहीं और प्रशिक्षण भी गायब हो गया, ढर्रा जस का तस ही रहा। अब मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर आप शुरू से देखें, लगातार शिक्षक शिक्षा को लेके हम संवेदनशील रहे। 2014 में हमारे यहाँ बीएड आ गया, बीएड 2014 में दो वर्षीय हो गया। दो वर्षीय होते हमारी दूसरी समस्याएं कुछ कम नहीं हुई। और मैं आपको और बता दूं, जो एडेड कॉलेजेस हैं, जो एडेड यूनिवर्सिटीज डिपार्टमेंट्स हैं, उनकी प्रॉब्लम दूसरे तरह की है। हम ना कहीं, हम ना उसमें अपने आप से हम फैसिलिटीज बढ़ा सकते हैं, ना हम ह्यूमन रिसोर्स, ना हम फाइनेंशियल रिसोर्स, ना हम फिजिकल रिसोर्सेज की किसी प्रकार की रिसोर्सेज को बढ़ाने के में हम सक्षम नहीं है। लेकिन जो भी ऊपर से आता है वो being the part of the university, हम उसको एज it is स्वीकार करते हैं। और एक बात और भी मैं आपको बता दूं कि यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले जो टीचर्स होंगे, जो Teacher EDUCATORS मुझसे जुड़े, वो अच्छी तरीके से इस बात को जानते हैं कि TeacherEducation को लेकर के टीच जो यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन है वो कभी भी अलग सा कुछ दृष्टिकोण नहीं रखता कि ये प्रोफेशनल ये डिग्री है, इसकी बहुत मान्यता है या ये बहुत अच्छा होना चाहिए। हमेशा मैं कहूँ तो वो एक स्लैगनेस सा बिहेवियर हमेशा रहता है। वो एकदम हमें नॉर्मल औरों की तरह बिहेव करते कि ठीक है, मिल जाएगा, सुविधाएं हो जाएंगी, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, जैसे तैसे चला लेंगे। तो आप ये सोचिए जो व्यवसायिक पाठ्यक्रम है उसके प्रति अगर नजरिया चल जिन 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 संस्थानों में चल रहा है ये है तो क्या नजरिया होगा। अब एक बात, दूसरी बात ये, एक जो सेल्फ फाइनेंसेस हैं वो अपने तरीके से चला लेते हैं। डिग्री कॉलेजेस में भी जो एडेड कॉलेजेस हैं उनकी समस्या जस की तस है जैसे यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट्स की है, लेकिन जो सेल्फ फाइनेंसेस हैं उनके उनके हाथ खुले हैं, वो अपने रिसोर्सेज को लेकर सबको लेकर चला लेते हैं। उनकी समस्या दूसरे तरह की है क्योंकि उनको प्रॉपर एग्जामिन नहीं किया जाता तो उनकी क्वालिटी हमेशा क्वेश्चनेबल रहती है। प्रॉब्लम यह है कि बात यह है कि जो जो एग्जामिनिंग बॉडीज हैं उनको जिस तरीके से वर्क करना चाहिए, चाहे वो यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे वो एनसीटीई हो या और भी रेगुलेटरी बॉडीज हैं, जिस प्रकार से उनको वर्क करना चाहिए, जिस प्रकार से उन्हें एक एक ईमानदारी के साथ में, प्रोफेशन के साथ में एक ईमानदारी बरतते हुए या उसके क्वालिटेटिव इन्हांसमेंट के लिए जो उसको जिस प्रकार से उसको एग्जामिन करना चाहिए, जिसके प्रकार से वो नहीं होता, असेसमेंट उसका उस तरीके से नहीं होता, तो वो जैसे चाहते हैं वैसे चलाते हैं। परिस्थिति ये आज बन चुकी है। तो मेरे कहने का ये, मैं ये आपसे कहना चाहती हूँ, अब परिस्थिति दूसरी है, अब चार वर्ष का होने जा रहा है, हम बारह साल तक चला सकते हैं, जो आगे हो भी सकता है एक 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 ये है, आने वाली बातें क्या होंगी मैं नहीं जानती, लेकिन अगर कुछ परिवर्तन होता है तो दो वर्ष में जिस तरीके से हमारे सामने परिस्थितियां रही कि हम दो वर्ष में भी हमारे पास ना तो संसाधन बढ़े, ना हमारे पास टीचर्स बढ़े, जो एडेड कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ हैं, डिग्री कॉलेज की दूसरी अपनी प्रॉब्लम्स हैं, सेल्फ फाइनेंस की दूसरी प्रॉब्लम्स हैं, उनके पर दबाव नहीं बन पाता क्वालिटी की, क्वालिटी और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं। और दूसरी बात, जो हमारे पास स्टफ आता है वो आपको मैं बताऊं, जैसे एक बहुत नोबल प्रोफेशन होता था ना, तो एक मैं आपको कहावत सुनाती हूँ कि टीचिंग आज कहाँ पहुंचा है। पहले क्या था कि जो सबसे पढ़ा लिखा समाज का वर्ग था वो टीचर बनता था। राजा को कोई एक अगर सोच, राजा को कोई लेना होता था ना, कोई एक विचार लेना होता था राज्य को चलाने के लिए, तो वो गुरु बुलाता था। हर राजा का एक गुरु होता था। आपने सुना होगा, वशिष्ठ थे, विश्वामित्र थे, सब गुरु थे राज राज दरबारों में। तो ये सब जाते थे, राजाओं को देते थे, सलाह देते थे राज्य चलाने के लिए। आज परिस्थिति क्या है, जो किसान के चार बेटे थे, जो सबसे अच्छा था, जो बहुत तेज था, वो डॉक्टर बना, आईएएस बन गया या इस तरह की परीक्षाओं के लिए, और दूसरा जो था वो इंजीनियर बन गया, और जो तीसरा था जो कुछ जो जो ये बोलिए कि वो कुछ नहीं करना चा, चाहता था, ये कर नहीं पा रहा था, तो उसने टीचर बनना ही उचित समझ लिया। और जो चौथा था, जो चौथा जो कुछ नहीं करता था, वो नेता बन गया। तो मेरे आप ये समझ सकते हैं कि आज ये ना तो ये दोयम दर्जे का बल्कि तृतीय दर्जे का, कुछ नहीं बन पाएंगे। बीएड की एक डिग्री बना के रख लो, बीएड में बीएड करके रख लो, बीटीसी करके रख लो, एमएड करके रख लो। आप ये सोचो जो स्टफ हमारे पास आ रहा है, अगर वो ये सोच करके आता है कि एक एक डिग्री है, किसी तरह हम इसमें डिवीजन पा जाए, हमारे पास आ जाए। और ये सच भी है कि डिवीजन के आधार पर आप देखिए जो अभी जो परीक्षा अभी जो ये टेट और सुपर टेट के बाद में उनहत्तर हज़ार भर्तियाँ निकली हैं, इसमें इनके परसेंटेज के आधार पर इनके अंक है तो भाई वो परसेंटेज के लिए परेशान रहता है। वो कहीं पढ़ने के लिए परेशान नहीं है, वो कुछ सीखने के लिए परेशान नहीं। और मैं और भी आपको बता दूँ, हम लोगों की जब मैं बीटीसी कर रही थी तो मैं ये देखती थी कि हमारे यहाँ जब हम बीटीसी, जब हमारा बीटीसी मतलब नॉर्मल स्कूल था तो बाहर से कई बार टीम्स आती थी, वहाँ के प्रशिक्षण कार्यक्रमों को सुपरवाइज करती थी। मैं खुद यहाँ पर मैं टीचर एजुकेटर के रूप में इतने दिन से काम कर रही हूँ, ऐसे इस प्रकार की कोई टीम कभी गठित नहीं हुई जो सुपरवाइज करे कि टीचर एजुकेशन प्रोग्राम किस प्रकार से चल रहे हैं, किस तरीके से वो चल रहे हैं। तो मेरे कहने का मतलब जो चीज़ सुपरवाइज नहीं की जाएगी उसमें भाई कोई बात नहीं, हमने अपना पाठ्यक्रम पूरा कर दिया। पाठ्यक्रम में सन्निहित जो ज़रूरत थी, सच्चाई ये है कि हमने जानकारी तो बहुत दी थी, टीचर को ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, ये पढ़ाना चाहिए, ऐसा पढ़ाना चाहिए, और वो जो जब उसने सब कुछ कर लिया तो उसने उसको जानकारी खूब है, हाथ तक तो कोई बात आई नहीं, केवल उसको इन्फॉर्मेशन मिला तो उसने कुछ भी इन्फॉर्मेशन के बाद कुछ किया नहीं। और जब वो कक्षाओं में गया तो जैसे तैसे अगर उसको पढ़ा, टीचर बनना ही पड़ा मजबूरी वश, या वो बनना ही चाहा, तो उसने वो जैसे तैसे कक्षा में जाके अपनी अपनी जो है भार को उतारा, पाठ्यक्रम को पूरा किया। और हम लोग भी इस बात को बार बार लिख करके देते हैं कि हमारे इतने बच, हमने इतना पाठ्यक्रम पूरा कर लिया, हमने इतनी क्लासेस चला दी, इतने सेमिनार करा दिए। हम जब खुद रिफ्रेशर ओरिएंटेशन में जाते हैं तो वो हम सर्टिफिकेट्स इसलिए लाते हैं, इसलिए लेना चाहते हैं, हम जान जा, हमारे पास ये होता है कि हम उसके हम उसके मार्क्स लेंगे, हमको हमको वो हमारे प्रोफेशन में दिखाना पड़ेगा। हम ये सोच करके नहीं, मैं आपको आज सच बताऊं, मैं खुद जब मैं एक छोटे सा आपको उदाहरण देती हूँ कि क्या मतलब सिखाता है प्राइमरी। जब मैं छोटी थी तो एक बहुत छोटी थी तो मुझे याद है कि मेरी टीचर मुझे नाउन की परिभाषा बताती थी। Noun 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 is a name of person, place और थिंग। और वो उदाहरण के रूप बोलती थी सीता, रीता, गीता, मीता, इलाहाबाद और बनारस और आप समझ लीजिए दिल्ली, कुछ भी। और मैं उसको रट लेती थी जब मैं फर्स्ट वर्ष में, फर्स्ट या सेकंड में रही हूँ, और रट लेती, सोचती थी इसमें सीता गीता यही केवल नाउन होता है। और जब मैं बड़ी हुई तो मैं नाउन की परिभाषा समझ गई। इसी प्रकार चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण में इतना कठिन होता था, कभी सूर्य बीच में आ जाए, कभी चंद्र बाहर हो जाए। जो ये जो चीजें थी, ये जो चीज थी, ये मुझे जब छोटा बच्चा जो होता है उसको वो कॉन्सेप्ट ऐसे ही बता दिया गया कि लिख करके ब्लैक बोर्ड में बना दिया गया। लेकिन जब मैं खुद जब मैंने टीचर ट्रेनिंग ली बीटीसी में, तो मैंने देखा कि कैसे हम कक्षा में किस प्रकार आगमन विधि का उपयोग करते हुए, कैसे उदाहरण देते हुए, कैसे हमें हमने सीखा इन बात को। और तब मुझे ये महसूस हुआ कि काश अगर इसी तरीके से गणित में, गणित और विज्ञान और हिंदी और जो विषय इतने इंटरेस्टिंग तरीके से हमारे टीचर पढ़ाते, तो काश क्यों नहीं विद्यार्थी को रटने की प्रवृत्ति क्यों आती, क्यों नकल करने की प्रवृत्ति आती। वो सारा तो वो ग्रहण करता ना, उसको बोध होता, वो अंडरस्टैंड करता और फिर वो आराम से उसको जीवन भर में, जीवन में रख सकता था। आज जो मुझे महसूस होता है कि मैं क्यों इनिशियली इन चीज़ों से जुड़ पाई, तो मुझे कई बार ये लगता है कि Teacher Education System क्योंकि हम लोगों ने बहुत अच्छा पाया, टीचर्स ने खुद उस भाव को लेकर के बहुत नैतिकता से हमें प्रशिक्षित किया, तो शायद हम इतने अच्छे अच्छे भाव के साथ शिक्षक बन सके और शायद उसकी उनकी कुछ क्वालिटी हम में आ पाई।
तो मैं आप लोगों से यही बात कहना चाहती हूँ कि परिदृश्य लगातार बदल रहा है। आगे आने वाली चुनौतियां भी बहुत है, चार साल का भी होगा या दो साल का रहेगा, जो भी है चुनौती हमारे सामने बहुत है, लेकिन हम उसे कैसे लेते हैं वो हमारे सामने बहुत बड़ी आ, आ, हमारे सामने बहुत बड़ी समस्या है और हमारे दृष्टिकोण को बदलने की बहुत बड़ी आवश्यकता है। जब तक कि हम नहीं बदलेंगे, ये मान के चलिए, जब तक Teacher EDUCATORS इसमें जुड़े हुए हैं, इसमें ट्रेनीज जुड़े हुए हैं, इसमें स्टूडेंट्स भी जुड़े हुए हैं, मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ कि देखिए टीचर जो है वो एक शिक्षा व्यवस्था का सबसे बड़ा एक तत्व है। अगर हम तीन धुरी मानते हैं तो उसमें शिक्षक बहुत बड़ा तत्व है जो कनेक्ट कनेक्ट करता है करिकुलम वो कोर्स को और विद्यार्थी को, या कहिए करिकुलम, पूरे करिकुलम को, स्ट्रक्चर को किस प्रकार से चलाया जाएगा, शिक्षक का बहुत बड़ा दायित्व है। इसलिए preparation of the teacher system जो है वो सही होना ही चाहिए। इसकी जितनी भी दिक्कतें हैं, आगे भी जो भी हम इस इसमें हम जितने भी बदलाव करें, किसी भी स्तर पे बदलाव करें और जितने भी हम इसमें ट्रेनिंग प्रोग्राम्स लाते हैं, उसमें ये ज़रूरी है कि टीचर्स इसके प्रति गंभीर हों। और दूसरी बात ये कि हम इन इस सबको सोच करके हम ध्यान रखें कि ज़रूरत इस बात की है कि वो सारे के सारे जो बदलाव हैं वो कहीं शिक्षक के व्यक्तित्व में, उसके चरित्र में, उसकी सोच में, उसके क्रियाकलाप में और उसके उसके भावनाओं में वो सन्निहित हो। और इन सब के साथ में मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। आपने मुझे सुना, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं आप लोगों को आगे मेरे साथ आप जुड़े हुए हैं, आप इसको देख भी रहे हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको मेरे इसमें कुछ और चीज़ें जुड़नी चाहिए, ये बहुत लंबा था, मैं इसमें पूरा अगर इतिहास सारी चीज़ें ले आती तो ये और लंबा होता, तो अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ और चीज़ें जुड़नी चाहिए थी तो आप मुझे लिखित में सजेशन दे सकते हैं। और जो मेरे विद्यार्थी हैं वो इस बात को जानते हैं। मैं आप लोगों से बार बार ये कहना चाहती हूँ, क्योंकि हम शिक्षक हैं, अपने दायित्व से भाग नहीं सकते। एक डॉक्टर का किया हुआ फाइल में दब जाता है, वो कब्र में दब जाता है। एक अगर वकील गलत करता है तो फाइल में दब जाता है, लेकिन अगर एक शिक्षक से गलती होती, त्रुटि होती है, तो वो कई पीढ़ियों को बर्बाद करता है। तो आप लोग इस बात को ध्यान रखें कि शिक्षक का बहुत ऊंचा स्थान है। शिक्षक के, इसीलिए शिक्षक का जो प्रिपरेशन सिस्टम है, हमारी तैयारी का जो तंत्र है, उस पर भी बहुत ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। और ये जितना अधिक ये रिफॉर्म होगा, जितना अधिक हम इसके बारे में सोचेंगे, सबसे बड़ी मैं बात आपको कह दूं कि जो अंग्रेज ढांचा बना के चले गए उससे हमको बाहर निकलने की जरूरत है। उस ढांचे को हम कितने दिन तक ढोते रहेंगे? हम जब तक ये नहीं सोचेंगे कि हमारी शिक्षा किस तरह के विद्यार्थी चाहती है, किस तरह का राष्ट्र चाहती है, किस तरह के बच्चों को वो चाहती, जब तक हम इन चीजों से बाहर निकल करके नहीं सोचेंगे तब तक हम सोच नहीं पाएंगे। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी लोग इस इतने बड़े आपदा में हम लोग एक साथ हैं इन्हीं इन्हीं सत्रों के माध्यम से, और मुझे बहुत अच्छा लगा आप सबने मुझे सुना। और आप सभी लोग अपने घर में रहें, सेफ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं प्रोफेसर Sushma Pandey, आचार्य Deen Dayal Upadhyaya Gorakhpur विश्वविद्यालय, Gorakhpur. धन्यवाद।